मातृशक्ति पुरुषों, यह बड़ा ही सुखद अवसर है कि हम सभी को उपनिषद और वह भी ईशोपनिषद जो प्रथम उपनिषद है उसके संदेश सुनने का अवसर मिल रहा है। तो हमने ये संदेश सुना था जिसमें कहा गया था, ईशावास्यमिदं सर्वं यत्किंच जगत्याम जगत। पूरे जगत का स्वामी एक ही है जो कण कण में बसा हुआ है, तुम उसे जान लो। दूसरी बात कही गई थी, यत्किंच जगत्याम जगत, जो भी कुछ इस जगती में, इस संसार में जगत गतिशीलता है, जानो वो किसके कारण है। बताया सारे परिवर्तन, सारी गतिशीलता, सभी तरह की हरकत जिसके कारण हो रही है वो भी परमात्मा के कारण है। इस गति का परिणाम क्या है? तो बताया इसके कारण है परिवर्तन, बदलाव। कैसा कि जो तुम्हारे पास दिया गया वो गति के कारण ही दिया गया। परमात्मा के नियम लगातार प्रवाहमान हैं और प्रवाहित होते हुए हमारे चारों तरफ उसकी कृपाएं आती हैं, हमें सौभाग्य मिलता है, समृद्धि मिलती है, खुशहाली आती है। लेकिन साथ में ये कहा है कि ये ध्यान रखना, कोई भी चीज़ संसार में लगातार स्थिर नहीं है, हर चीज़ बदल रही है। तो इस दुनिया में तुम हो और दुनिया है, दुनिया का मालिक है। तो कहा गया त्यक्तेन भुंजीथा, जीवन का आनंद लो, भोग भोगो, लेकिन लिप्त नहीं हो जाना, त्यागपूर्वक संसार का भोग करना। लिप्त होने का मतलब है कर्म के बंधन में पड़ना और बार बार दुख भोगना, क्योंकि तुम संसार के आनंद को पाने के लिए दुनिया में आए हो। लिप्त होने का मतलब ये होगा कि तुम्हारी बुद्धि और तुम्हारे अंतर में विकार पैदा होंगे और तुम दूसरों की संपदा को भी लालच करोगे, छल कपट का जीवन जीना शुरू कर दोगे और इस प्रकार से तुम और अधिक से अधिक दुखों में पड़ जाओगे। इसलिए ये जानो, संसार की हर चीज़ जहाँ से आती है वहीं वापस लौट भी जाती है। कस्य स्विधनम, धन किसी का भी नहीं, माँ गृधा, इसलिए लालची होकर जिंदगी मत जीना। ये संदेश देने के बाद भगवान ने फिर अगला संदेश दिया उपनिषद में, क्योंकि यह परमेश्वर की वाणी है। कुर्वन्नेवेह कर्माणि जिजीविषेच्छतं समाः एवं त्वयि नान्यथेतोऽस्ति न कर्म लिप्यते नरे।
ये दूसरा संदेश है। कुर्वन एव इह कर्माणि, इह मतलब इस संसार में, इस दुनिया में, जिजीविषेत शतम समाः, सौ वर्षों तक जिंदगी जीने की प्रबल इच्छा बनाओ, अच्छे से अपनी जिंदगी जियो, जी भर के जियो, लेकिन कैसे? कुर्वन एव इह कर्माणि, कर्मशील बनकर, कर्मयोगी बनकर के ही सौ वर्षों तक जिंदगी जीने की कामना करो। फिर वो कर्म कौन से जो पीछे बताए गए थे? त्यक्तेन भुंजी था, त्यागपूर्वक दुनिया का आनंद लेना है, मतलब ये ध्यान में रख करके कि इतनी आसक्ति संसार में मत बसा लेना कि कोई भी चीज़ तुम्हारे बंधन का कारण बने, क्योंकि जितना मोह, जितना लालच जीवन में रहता है, छोड़ते समय उसी का फिर कष्ट भी होता है, क्योंकि इस दुनिया में अटैचमेंट और डिटैचमेंट दोनों चीज़ें लगातार चलती रहती हैं। कोई चीज़ तुम पकड़ते हो और फिर वो तुमसे ले ली जाती है, तो इसलिए दुखी नहीं होना है, कर्म करते हुए ज़िंदगी को आगे बढ़ाओ और लिप्त नहीं हो संसार में। और कर्म बिल्कुल ऐसे कीजिए कि जिससे तुम बंधन में नहीं आओ। बंधन में आने का मतलब है कि जन्म जन्मांतरों का आवागमन का चक्र, करनी भरने का चक्र तुम्हारी ज़िंदगी में नहीं चलना चाहिए, तुम इससे बचकर जी सको। वो कैसे है? बोले यज्ञीय कर्म करो। यज्ञीय कर्म क्या होता है? यज्ञीय कर्म वो होता है कि व्यक्ति आदर्श कार्य को करता जाए, हर चीज में आदर्श हो। किसी भी चीज को करते समय कर्म कोई भी अच्छा बुरा तब होता है जब उसके पीछे की भावना अच्छी बुरी होती है। मतलब किसी को काटने लग जाए आदमी दुर्भावना से तो पाप है, और किसी को बचाने के लिए कुछ ऐसा किया जाए, मान लीजिए कोई डॉक्टर है और किसी को कट लगाता है तो वो उसको बचाने के लिए लगाता है। कभी-कभी कांटे से कांटा निकाला जाता है, कभी-कभी ऐसी स्थितियां भी होती हैं किसी को सांप काट लेता है तो उसके बाद में लोग जो है उस जगह पर उससे ऊपर तीन बंद लगाकर और उस जगह को थोड़ा सा कट लगा के उसका खून बहाकर और उस जगह पर कुछ विशेष तरह की दवाइयाँ लगा देते हैं जिससे वो बचाव हो जाता है। तो वहाँ भावना वो नहीं है, किसी फोड़े में कोई कट लगा दिया तो कट लगाने की भावना अलग है। तो किसी भी कर्म में जब आप परोपकार की भावना से कर्म करते हैं, हित की भावना से करते हैं, तो मान लीजिए किसी को आप धक्का देते हैं तो एक धक्का तो हुआ जो गड्ढे की तरफ दिया जा रहा है वो तो बुरा है, और एक गड्ढे से बचाने के लिए दिया जा रहा है। तो आपकी भावना जब अच्छी होती है और आप बचाव के लिए कर्म करते हैं तो फिर वो कार्य पुण्य बन जाता है। लेकिन इससे भी आगे कहा गया कि कर्म कर लेने के बाद भी तुम्हारे मन में उसका वो प्रभाव नहीं आना चाहिए, मैंने इतना अच्छा कर्म किया अब इसका मुझे फल अच्छा मिलना चाहिए, इनको मेरी तारीफ करनी चाहिए, मैंने इनके ऊपर एहसान किया है तो ये लोग जो है अब मेरे सामने कभी सिर नहीं उठा सकते, मैंने तो इनका इतना इतना उपकार किया। तो नेकी कर दरिया में डाल जो कहा जाता है कि अच्छा ही करो भूलो, तो वो सब वही भावना आ जाती है। तो आइए अब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं। कहा गया है कि कर्म करिए लेकिन कर्मशील बनकर जीवन जिए, कर्म ऐसे नहीं करना जो तुम्हें बंधन में डालें। जब कर्म तुम्हें बंधन में डालते हैं तो फिर उसके कारण तुम इस संसार में बात बात में दुखी होते हो। मैंने तो इतना भी किया था, उतना भी किया था, बदले में मिला क्या मुझे, दुनिया कितनी बदल गई है, संसार कैसा हो गया। औरों की तो छोड़िए, लोग अपने बच्चों से दुखी हो जाते हैं, इतना कुछ मैंने इनके लिए किया और उसके बाद में ये आखिर में कैसे पलट गए। दुनिया का हर व्यक्ति अपने ढंग से जीवन जीता है, लेकिन आप कहीं भी अपने आप को ऐसा मत जोड़ दीजिए कि जिसके कारण आपको दुख होता रहे। और जब दुख होता है, परेशानी होती है, आप उसमें जुड़े रहते हैं, तो उसके कारण फिर कर्मों की एक श्रृंखला शुरू हो जाती है। और वो कैसी होती है? किसी को अच्छा करने के बाद और उसने हमारी न तारीफ की और न हमें माना, तो हमारे मन में आती है आदमी अच्छा नहीं है, अब मैंने इसके साथ अच्छा किया था तो अब मैं दिखाता हूँ इसको, तो व्यक्ति दूसरी तरफ चल पड़ता है। ये कर्म का बंधन है। लेकिन एक बात और ध्यान रखने की है कि जैसे एक आया किसी के घर में नौकरी कर रही है, कोई मेड है, वो घर में जाती है, काम करती है, सारे चीज़ें करती है, उनके बच्चे खिलाती है, वो उनके घर में ऐसे रहती है जैसे घर की मालकिन है, हर चीज़ का ध्यान रखती है। बच्चे भी उसके साथ इतने इतने हिल मिल गए हैं कि वो इधर उधर जाए तो बच्चे उसके बिना रोने लग जाते हैं। लेकिन शाम के समय में जब वो अपनी ड्यूटी ख़त्म करके अपने घर जाती है, तब बच्चों से अलविदा करती है, और विदाई लेते समय बच्चे रो रहे थे होते हैं, लेकिन वो हंसते हुए कह देती है कल फिर आऊँगे, फिर मिलूँगी सुबह आकर तुम्हें। तो उसे जो है दूसरे के बच्चे पाल रही है, अपने से भी बढ़कर पाल रही है, लेकिन उन्हें छोड़कर जाने में न कोई दुख है, कुछ लोग जो रिटायरमेंट के बाद डिप्रेस हो जाते हैं, क्यों हो जाते हैं? इसी कारण डिप्रेस हो जाते हैं क्योंकि वहाँ वो मालिक बने बैठे थे, बॉस थे, उनका आर्डर चलता था, उनकी बात मानी जाती थी। और रिटायरमेंट के बाद में, ऐसे तो छः महीने पहले, रिटायरमेंट से छः महीने पहले आदमी का गुरूर ढीला होना शुरू हो जाता है, अकड़ ख़त्म होने लग जाती है। कमिश्नर रहा है, पुलिस में रहा है, इनकम टैक्स में रहा है या किसी अन्य विभाग में रहा है, किसी भी पद पर कोई व्यक्ति रहता है तो एक अपना प्रभाव होता है। जिन लोगों की लाल बत्ती की गाड़ियां चल रही हैं, आगे पीछे पुलिस के अधिकारी चल रहे हैं, जहां जाएं वहीं स्वागत करने वाले लोग खड़े हैं। जिस दिन रिटायर हो गए, बस एक दिन जो है फेयरवेल हुआ, उसके बाद तो जब वो अपना ऑफिस के काम के लिए वहाँ वापस जाता है अपने कोई पेपर वर्क कराने के लिए, तो वहाँ का चपरासी भी ध्यान नहीं देता उसकी तरफ। उनकी जगह जो आता है व्यक्ति जो उसकी गद्दी पर बैठा हुआ है, वो भी उठकर मिलने नहीं आता। वो कहता साहब को बैठा हूँ, मैं आऊँगा थोड़ी देर में, क्योंकि अभी बिजी हूँ मीटिंग में। अब वो बाहर बैठा हुआ क्या कहता है, हद हो गई, कल तक मैं मालिक था, अब ये मुझे इंतजार करा रहा है, अब तक तो मैं कराता था। बड़ा डिप्रेस होता, गुस्सा आता है, खींच आती है। कितने सारे लोगों को देखा रिटायरमेंट हो गया, उसके बाद भी अपना बैग लेकर के पार्क में बैठे हुए हैं। क्यों भाई? नहीं, हर रोज इसी समय में निकलते थे, अब घर में बैठ के तो काम नहीं चलता। और घर वाले भी कमाल के लोग हैं। जब आदमी रिटायर हो जाता है तो घर में बैठा हुआ है, तो उसके बाद में बड़ा बेटा कहता है पिताजी आप बाद में स्नान कर लेना, मुझे जल्दी जाना, मैं पहले ज़रा तैयार हो जाता हूँ। फिर दूसरे वाला तैयार होगा, वो बेचारा बैठा अखबार पढ़ रहा है। उसके बाद की हालत यही है कि वही लेट होता चला जाएगा, सब अपना नाश्ता करके भी निकल जाएंगे। फिर बब्बे कहेंगे हम लोगों ने भी आगे और काम करने, पहले हम तैयार हो जाएं, आप बाद में थोड़ा सब्जी ले आओ तब तक जाके। वो बेचारा सब्जी लाने के लिए और दूध दूध कर दूसरा इंतजाम करने में लगा। वो कहता रिटायर क्या हो गए, बेकार हो गए हम तो। दूसरे परिवर्तन को हम स्वीकार करने को तैयार ही नहीं होते। ज़िंदगी में ये परिवर्तन चलते रहते हैं, मेरे हाथ से अधिकार उसके हाथ में, उससे दूसरे के हाथ में अधिकार, यही सब चलता रहता है। और परमात्मा हर किसी को अवसर देता है। एक पीढ़ी का कार्यकाल 25 साल का माना जाता है, उसके बाद अधिकार ट्रांसफ़र हो जाते हैं। तो पहले मंत्र में तो ये बताया गया था कि अधिकार ट्रांसफ़र होंगे, स्वीकार करना और ज़िंदगी को उसी तरह से समझ के जीना। सास भी कभी बहू थी, अब इसको क्या कहेंगे, ये छाछ भी कभी दही थी।
आप हंसने के लिए कुछ भी कह सकते हैं, लेकिन ये बात ठीक है, सास भी कभी बहू थी और बहू भी कभी सास होगी। जब सास बहू थी तो बात और थी, अब जो है बहू सास बन गई है। अब वो सोचती है शासन मेरा चलना चाहिए, अधिकार ट्रांसफर कर दोगे तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो घर में दुखी रहोगे। तो ये था पहला संदेश। अब दूसरा संदेश ये है, कर्म करना सीख जाओ। जिस तरह की जैसी भी आपको ड्यूटी मिले उसको हंस करके बिताना शुरू करो। और सबसे पहले जो महत्वपूर्ण बात कही है वो बड़ी अद्भुत बात है, जिजी विषेत, जीने की प्रबल इच्छा करो। कितनी? शतम समाह। शतम समाह मतलब सौ वर्षों तक, मतलब पूर्ण आयु। तुमने पूर्ण आयु कर्म करते हुए जीने की कामना करनी है, जी भर के जीना है। तो ध्यान रखनी चाहिए बात कि अगर आपने सौ वर्षों तक, जैसे वेदों में अलग स्थान पर भी कहा गया है, इहे वस्तम मा व्युष्टम विश्वमायुर व्यसनुतम, यहीं रहो, इहे वस्तम मा व्युष्टम, बिछड़ो मत, विश्वमायुर व्यसनुतम, पूर्ण आयु भोगो, क्रीडंतो पुत्र नप्त्री भी, खेलो कूदो अपने पोते पोतियों के साथ, मोद मानो स्वे गृह, अपने घर में मौज मनाते हुए, आनंद मनाते हुए जिंदगी जीना शुरू करो। ये वेदों का संदेश है। तो मतलब क्या हुआ कि आपको जीने की कामना तो करनी चाहिए। और ये भी कहा गया है कि सौ वर्षों तक जीवन जिए, लेकिन प्रभात का आनंद लेते हुए जीवन जिए। सीधा अर्थ हुआ कि सवेरे सवेरे आनंद पूर्वक जाग कर अपनी ड्यूटीज को पूरा, अपने कर्तव्य कर्मों को अच्छी तरह से करने वाले बनो। चाहे आप बूढ़े हैं, बच्चे हैं, जिस भी उम्र में हैं, आपको सूरज को जगाना चाहिए, सूरज आपको जगाए वो नहीं कि जब मैं जागा तो सूरज तो बाद में आया, हम तो पहले जाग गए थे। वो शरबुद्ध बनना जीवन के लिए बड़ा आवश्यक है। और कहते हैं पंचकोशों की शुद्धि करना प्रत्येक व्यक्ति का कर्तव्य है। पंचकोशों में पांच चीजें आती हैं। पहली चीज आता है आपका शरीर, शरीर को स्वस्थ रखना। दूसरा माना जाता है कि आपके प्राण, प्राणों को प्राणायाम के माध्यम से ठीक रखना। शरीर को शुद्ध रखना है तो व्यायाम वगैरह करने के साथ साथ में अपनी आंतों को निर्मल करना चाहिए। सौ वर्षों तक आपने जीना है।
शुद्ध वातावरण में जीना और शुद्ध वातावरण के साथ में अपने शरीर की शुद्धि का भी ध्यान रखना चाहिए। आंतें निर्मल हों, कहते हैं ना पेट नरम पाँव गरम सिर ठंडा, दिमाग ठंडा रखो। पाँव गरम मतलब चलते फिरते रहो कि शरीर में गर्मी बनी रहे, और पेट नरम रहना चाहिए। आंतें जितनी भी जो है निर्मल होंगी, बीमारियों से आप बचेंगे, क्योंकि आपका एक मस्तिष्क पेट में भी माना जाता है। तो ये भी ध्यान रख लीजिए कि आपकी आंतें निर्मल रहें, गतिशील रहें, शरीर की शुद्धि का ध्यान। और दूसरी बात कही गई है कि अपने प्राण को भी प्रबल बनाना चाहिए। प्रत्येक व्यक्ति को अपने प्राणायाम के द्वारा, शरीर के अंदर दस प्राण हैं, पांच मुख्य प्राण हैं, पांच उपप्राण हैं, तो इन दस प्राणों का शुद्धिकरण करना चाहिए। उसी तरह से जैसे तेज आंधी तूफान आ जाता है तो मौसम एकदम बदल जाता है और घुटन भरा वातावरण एकदम ठीक हो जाता है, जैसे ताजगी आ गई। ऐसे खोलकर हंसने से और साथ-साथ प्राणायाम वगैरह करने से, देखिए एक छोटी सी मुस्कुराहट तो होठों पर हर समय रहे, और जब हंसने का मौका मिले तो खुल के हंसो, और कितना इतना अच्छे से हंसें कि आपके पूरे फेफड़ों में हवा भर जाए। आपका जो फेफड़ों का पूरा भाग है वो वायु से, शुद्ध वायु से भरपूर हो जाना चाहिए। ये सबको कोशिश करनी चाहिए। और कुछ लोग कहते हैं कि कहीं सभा सोसाइटी में आप जो है बहुत ज़ोर से हंसते हैं तो माना जाता है मूर्खों की तरह हंस रहे हैं। तो भाई बुद्धिमानों का कैसा हंसना होता है, समझ में नहीं आती बात। हंसो, खुश रहो, खुश रहना बहुत अच्छी बात है। एक महात्मा थे जो ये कहा करते थे कि देखो भाई हंसना तो चाहिए, कि अगर आपको सभा सोसाइटी में बैठकर हंसना अच्छा नहीं लगता तो बोले कमरा बंद करके हंस लेना फिर। और अगर वहाँ भी आपको लगता है कोई देख रहा है तो बोले फिर कंबल ओढ़ के, रजाई ओढ़ के हंस लो, बाथरूम में जाके हंस लो, लेकिन हंसना तो है। उनका कहना था कि आपको कैसे भी करके खुश रहना चाहिए और दिशाएं हिला दें तब तो बहुत अच्छी बात है।
सदगुरु श्री Sudhanshu ji Maharaj द्वारा मानव सेवा को समर्पित संस्था Vishwa Jagriti Mission वर्ष उन्नीस से धर्म, समाज एवं मानवता की सेवा में संलग्न है। यह संस्था नब्बे मंडलों, सेवा केंद्रों के माध्यम से न केवल भारत अपितु देश के बाहर अनेक देशों में सेवा के कार्य कर रही है। संस्था की स्थापना से लेकर अब तक विगत तीस वर्षों में जहां लोगों को सन्मार्ग पर प्रेरित करने के उद्देश्य से गुरुवर ने सात हजार से अधिक pravachan दिए हैं, वहीं देश के राज्य की राजधानियों व प्रमुख नगरों में लगभग 40 आश्रम, 25 मंदिर, सत्संग भवन व ध्यान साधना केंद्रों का निर्माण हुआ है। दिल्ली में करुणा सिंधु धर्मार्थ अस्पताल एवं फरीदाबाद के आरोग्य धाम अस्पताल में लाखों जरूरतमंद रोगियों का उपचार व ऑपरेशन किया गया है। अनाथ गरीब बच्चों के लिए सूरत में अनाथाश्रम, दिल्ली एवं कानपुर में गुरुकुल, फरीदाबाद में ज्ञानदीप विद्यालय, मुरादाबाद में सृजन प्राइमरी स्कूल, झारखंड के रुक्का खूंटी गांव में आदिवासी बच्चों के लिए दो पब्लिक स्कूल समेत दिल्ली में उपदेशक महाविद्यालय भी बनाया गया है। इन शैक्षणिक संस्थाओं में लगभग 2500 बच्चों को शिक्षित व संस्कारित किया जाता है। दिल्ली के आनंदधाम आश्रम में जहां वृद्धाश्रम एवं वानप्रस्थ संचालित हैं, वहीं आश्रम की कामधेनु गौशाला में 125 गौओं की सेवा की जाती है। कामधेनु गौशाला की तरह ही देश के प्रमुख नगरों में सात अन्य गौशालाएं भी संचालित हैं। साथ ही पूजा पाठ, यज्ञ अनुष्ठान से लोगों में धार्मिक भावना जागृत की जाती है।
ओम अग्नये सप्तजिह्वाय स्वाहा। ओम अग्नये हव्यवाहनाय स्वाहा। ओम अग्नये सोदरजाताय स्वाहा। ओम।
गरीब जरूरतमंद महिलाओं को सक्षम बनाने के लिए जहां कई तरह के प्रशिक्षण दिए जाते हैं, वहीं गरीब कन्याओं के विवाह में सहयोग भी किया जाता है। प्राकृतिक आपदा जैसे कि बाढ़, भूकंप, तूफान आदि में जहां मिशन द्वारा प्रधानमंत्री राहत कोष में सहयोग किया जाता है, वहीं जैसे वर्तमान में चल रही महामारी कोरोना संकट काल में जरूरतमंदों को भोजन, राशन किट व सांसों के संकट से जूझ रहे जरूरतमंद मरीजों को देश विदेश से मंगाकर ऑक्सीजन कंसंट्रेटर बांटे गए। मानव सेवा को ईश्वर भक्ति मानते हुए सेवा परमो धर्म के भाव से Vishwa Jagriti Mission के सेवा कार्य निरंतर जारी हैं। आइए मिशन के सेवा पथ पर बढ़ते कदमों में कदम से कदम मिलाकर चलें और मानवता की सेवा में दान सहयोग कर पुण्य के भागीदार बनें।